और कुंभकर्ण क्या है? कुंभ माने होता है गड्ढा, गड्ढा और करण माने दस हरा Vijaydashmi. दस हरा में जो से आता है वो दस में से संसार वाला है, पर इसको बोला जाता है दशहरा। <clears throat> दरअसल जो दशहरा है या दशहरा है, इसके बहुत सारे नाम हैं। इसका अकलंग बोधंग भी नाम है, इसका सीलंग गण भी नाम है, इसका नाम बहुत सारे अलग-अलग माताओं के नाम पर भी है, पूजा के नाम पर भी है, और सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है ये वप मंगल उत्सव है। वप मंगल मतलब बीज बोने का उत्सव। भारत में जितने भी प्राचीनतम उत्सव हैं, फेस्टिवल हैं, वो कृषि प्रधान हैं, कृषक प्रधान हैं, किसी प्रधान हैं। यानी कि वहाँ कोई ना कोई खेत, खेतीबाड़ी से, फसल से, काटने से, बोने से, उसको पैदा करने से, उसकी रखवाली से संबंधित कोई ना कोई फेस्टिवल रहे हैं। आप किसी भी फेस्टिवल की जड़ में जाएंगे तो वहाँ आपको भारत के किसान दिखाई देंगे, क्योंकि किसान ही पहले पूरे भारत में हुआ करते थे। उद्योग धंधे बहुत बाद में आए हैं, सर्विस सेक्टर बहुत बाद में बना है। ये जो आजकल नई नई चीज़ें शहरों में हैं, ये अभी की हैं, फ़िलहाल की हैं, पहले की नहीं हैं। और जो उत्सव हैं, जो फेस्टिवल हैं, वो बहुत पुराने हैं और पहले से हैं। दस हरा यानी क्या चीज़ दस हारी हैं या दस चीज़ों को हारना है या दस चीज़ों का हरण करना है, लेकर जाना है। या Vijaydashmi यानी जो दसवीं के दिन जो महीना चल रहा है असयुज, असयुज मतलब अश्विन या क्वार, इसका जो चंद्रमा के बढ़ते साथ यानी कि जो शुक्ल पक्ष है, सफ़ेद पक्ष, चंद्रमा लगातार बढ़ रहा है, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, तो इस असयुज में चंद्रमा के बढ़ने के समय जो दसवां दिन आता है, जिसको दसवीं बोलते हैं, उस दिन क्या विजय प्राप्त हुई, इसलिए उसको Vijaydashmi बोलते हैं। ये Vijaydashmi हर महीने में दो बार आती है। भारत में दो Vijaydashmi धूमधाम से मनाई जाती हैं, पर हर महीने में दो बार दसवीं आती हैं। दसवीं बोला जाता है, शय बाद में लगा है। शय पाली का शब्द पुरानी भाषा का शब्द या शब्द नहीं है। दरअसल जो शय से बने हुए जितने भी शब्द हैं वो बाद में संस्कारित किए गए हैं, उनको बदला गया है, उनको मॉडिफाइड किया है। इसलिए दस हरा में दस जो है उसका मतलब होता है टेन, यानी कि नंबर है वह एक दो तीन चार के बाद जो दस नंबर आता है, तो दस हरा यानी दस बुरी चीज़ों को हरने वाला। कैसे हरते हैं, कैसे वो बुरी चीज़ें जाती हैं और कैसे दस चीज़ों पर विजय प्राप्त करते हैं दसवें दिन, तो उसको बोलते हैं Vijaydashmi.
और कहाँ ये बीज बोने के उत्सव से लेके और आज राजनीतिक उद्देश्यों से भी इसका जो इस्तेमाल होता है, कैसे होता है, ये एक बड़ी मज़ेदार सी और बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है। <clears throat> पुराने सब समय में बीज बोने के वप मंगल उत्सव लगातार चलते थे, क्योंकि बीज साल में कम से कम दो बार बोया जाता था। एक बार जब जब बारिश से पहले यानी कि चैत महीने के अंदर, और एक बार जब जब बारिश समाप्त हो जाती है और मौसम ठंडा होने लगता है, उस समय जब खेतों के अंदर, ज़मीन के अंदर, मिट्टी के अंदर नमी रहती है तो कम पानी वाली फसलें बोई जाती हैं, जिनको रबी की फसल बोला जाता है। तो रबी की फसल बोने का समय असयुज में आता है, इस समय आता है। तो इस समय वप मंगल उत्सव पुराना रहा है, क्योंकि वप मंगल उत्सव भारत में जगह-जगह कई बार मनाया जाता था। जब भी बीज बोना है उसी दिन वप मंगल उत्सव होता है। ये ठीक ऐसे है कि जैसे जब किसी का जन्मदिन आता है तो जन्मदिन का उत्सव मनता है, वैसे ही जब किसी के खेत में कोई भी बीज बोया जाएगा तो वप मंगल उत्सव वो मनाएगा ही मनाएगा, उस क्षेत्र के लोग करेंगे ही करेंगे। तो दशहरा कैसे बना? जाहिर सी बात है कि दस कोई बात रही हैं, उनको हरण हुआ है, उनको अच्छी बातों को लिया गया है और ख़राब बातों को छोड़ा गया है। तो ख़राब बातों को छोड़ने का दस और दस अच्छी बातों को ग्रहण करने का ये एक फेस्टिवल बना है। तो दस बातें आई हैं, उसके बाद ये फेस्टिवल, उसके बाद ये दशहरा, उसके बाद ये Vijaydashmi मनाना आरंभ हुआ है। क्या दस बातें हैं? दस बातें हैं, बहुत सिंपल सी हैं, बहुत छोटी सी हैं। दस बुराई। पहली बुराई है काम वासना, ऐरति, भूख प्यास, तड़हा, आलस, भय, कुशंका, घमंड, पसद्दी और आत्म प्रशंसा, आत्मप्रशंसा। काम वासना आप सब जानते हैं कि काम वासना किस तरह की काम वासना होती है जो व्यक्ति के अंदर घोर करती है और वो व्यक्ति पागल सा हो जाता है, ये बुराई है उसके अंदर। अरति का मतलब है कि अगर उसका कहीं ध्यान में, साधना में रत नहीं हो रहा है तो उसको अरति बोलते हैं। भूख प्यास, जो भूख प्यास लगती है बहुत ज़्यादा, जो पाप कर्म कराती है। चौथी है तड़हा या तृष्णा, जो किसी चीज़ की तृष्णा हो जाती है, क्रेविंग्स हो जाती हैं, तो वो बहुत ज़्यादा परेशान करती हैं, क्राइम कराती हैं। आलस में मनुष्य ख़त्म हो जाता है, उसका परिवार ख़त्म हो जाता है। आलस में बहुत ज़्यादा आदमी क्राइम करता है और भय से भी आदमी क्राइम करता है। जब किसी को किससे भय होता है तो वो युद्ध, युद्ध तक भी कर डालते हैं, दुनिया के देशों को लड़ा भी देते हैं। अगर किसी से किसी को भय हो जाए या किसी समुदाय को किसी से भय हो जाए तो बहुत ज़्यादा हानि होती है, खुद व्यक्ति अगर भय में आ जाए तो।
कुशंका या जैसे मच्चू यानी कि मरना है या बीमार होना है, ऐसी कोई कुशंका या ऐसी कोई बीमारियाँ हो जाएँ, घमंड आ जाए, बहुत ज़्यादा ईगो आ जाए, बहुत ज़्यादा अहम आ जाए, या किसी को बहुत ज़्यादा पसंदी चाहिए, बहुत ज़्यादा प्रशंसा चाहिए, या कोई अत प्रशंसा में अपनी ही मैं और मैं में करता रहता है। ये बुराइयाँ हैं, दस प्रकार की बुराइयाँ हैं। ये बुराइयाँ सारी की सारी ख़त्म हो जाती हैं तो इन पे हम विजय प्राप्त कर लेते हैं, तो उसको बोलते हैं दस को हरा दिया, दस का ख़त्म कर दिया दस को, तो दशहरा बोलते हैं। और अगर विजय प्राप्त कर ली है इनके ऊपर तो बोलते हैं Vijaydashmi. तो दस अच्छाई कौन सी हैं जिनका हम लेना करते हैं, जिनका हम अपहरण करते हैं, जिनको हम लेते हैं। तो दस बुराइयाँ के बाद अगर दस अच्छाई आपने ले ली तो वो भी Vijaydashmi होती है। दस अच्छाइयाँ कौन सी हैं? सील, दान, समता, निखमन, वीर्य, खंती, सच, अधिष्ठान, पैया और मैत्ता। ये दस पारमिताओं के गुण हैं जिसमें सील होता है नियम, जिसमें आपको नियम पर चलना होता है, दान होता है कि कुछ ना कुछ देने की प्रवृत्ति, समता होती है कि जीवन में दुख और सुख में आप समान रहें, निखमन होता है कि आपको घर से बाहर रह के अपने आप को मुक्त करना है, वीर्य होता है कि कठोर मेहनत करनी है, उसको वीर्य बोलते हैं, खंती का मतलब होता है कि आपको जो क्षमा और शांति है वो रखनी है, और सच का मतलब होता है जो आप सच बोलेंगे, और अधिष्ठान का मतलब होता है कि दृढ़ निश्चय आपने किया, पैया का मतलब होता है प्रज्ञा होनी चाहिए आपके अंदर तीनों प्रकार की, और मैत्ता का मतलब होता है मित्रता यानी फ्रेंडशिप होनी चाहिए। तो ये सारी अच्छाई अगर आपके अंदर आती हैं तो भी Vijaydashmi होती है, और पहले वाली सारी बुराई भी अगर निकल जाती हैं तो भी Vijaydashmi होती है। ये दस बातें बताई किसने? ये दस बातों का चलन कब हुआ? दस बातों का चलन हुआ बुद्ध के बुद्ध बनने के बाद, यानी सिद्धार्थ गौतम के बुद्ध बनने के बाद। जब वो बुद्ध बन गए तो उन्होंने जाना कि व्यक्ति के अंदर ये बुराई होती हैं, ये निकल जाएँ तो अच्छाई अपने आप आ जाती हैं, और किसी को अगर मुक्त होना हो तो ये दस पारमिताओं वाली दस अच्छाई पर चलना चाहिए। वो विजय प्राप्त कर लेता है, उसकी जीत हो जाती है और वो मुक्त हो जाता है सभी चीज़ों से। तो उस पूरी जानकारी के बाद से दशहरा बनना शुरू हुआ, यानी दस चीज़ों का हरण शुरू हुआ और Vijaydashmi आरंभ हुई। जो दस रथ होते हैं, यानी कि रथ माने होता है वाहक, गाड़ी, और दस माने दस ये चीज़ें होती हैं पारमिता, इनको ले जाने वाली गाड़ी, इसको बोलते हैं दस रथ। और अगर मन लगा दें तो बोलते हैं दस मनोरथ, दस के मन रथ।
यही दस बातें हैं जो आपको डाउन करती हैं और दूसरी पारमिता वाली दस बातें हैं जो आपको ऊपर पहुंचाती हैं। तो दस हरा तब से आरंभ हुआ, पर दस हरा का अलग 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 नियम बनता गया। जैसे महाराष्ट्र के अंदर इसको सीलंगण बोलते हैं। सीलंगण का एक उत्सव होता है, वहाँ सीलों पे चलता है पूरा गण, तो उसको सीलंगण मतलब वही है जो दशहरा का होता है। पूरे भारत के अंदर अलग अलग तरीके से इसको मनाया जाता है, पूरे भारत में अलग अलग तरह से इसको चलते हैं। पर आज के समय अगर आप इसे देखोगे तो बहुत मज़ेदार सी कहानियां, पुरानी जो बातें हैं उनको बदल कर रखा गया है। कहाँ इसका इस्तेमाल करते हैं? इसका इस्तेमाल करते हैं राम रावण के युद्ध से। पाली के अंदर राम का मतलब होता है जो रमण करता है, जो रमता है, जो साधना करता है, जो तप करता है, जो ध्यान करता है, जो रमकर साधना कर कर अपनी बुराइयों को निकालता है, अपनी बुराइयों को जड़ से खत्म करता है। तो कैसे रम रमते थे? तो रमने का जो सिद्धांत है वो साध से स्टार्ट होता है। साध जो असयुज के महीने से पहले जो आता है, उस भद्रपद में, उस महीने के अंदर सोलह दिन के अंदर लोग जितने भी हैं वो साधना करते हैं। उस साधना को श्राद्ध करके बाद में बोला गया। वो सब अपना सर मुंडाते हैं, क्योंकि साधना में जब भिक्खु बनता है आदमी तो सर मुंडाते हैं। वो खाना खाना छोड़ते हैं, यानी कि वो व्रत करते हैं, खाने से व्रत रहते हैं और वो पूरी तरह से ध्यान लगाते हैं। ये काम वो करते हैं। ये काम सिर्फ पित्तर करते हैं, यानी कि मेल करते हैं। पर फीमेल कब करेंगी? फीमेल करेंगी जब साध का, श्राद्ध का समय पूरा हो जाएगा, <clears throat> क्योंकि उस समय जो पित्तर हैं यानी कि जो मेल हैं वो सारे के सारे खेतों में जाके काम करेंगे। और जो मातू हैं, मातर हैं, वो कब करेंगी? मातर और मातू करेंगी जब उनके साध पूरे हो जाएंगे, उसके बाद दस दिन तक। पहले तीन दिन वो क्या करेंगी? पहले तीन दिन वो दुर्गम काम करेंगी, खाना नहीं खाएंगी, व्रती रहेंगी। और पहले दिन वो बीज जमाती हैं, क्योंकि वप मंगल उत्सव है, इसलिए बीज जमा कर देखना है, खासतौर से धान का, जौ का। वो बीज जमाती हैं, उसके बाद साधना में लीन हो जाती हैं। पहले तीन दिन बहुत कठिन होते हैं, क्योंकि खाना नहीं खाना होता है, पानी पर रहना होता है या एक टाइम खाना खाना होता है और साधना करनी होती है। जो बाद के तीन दिन आते हैं, यानी कि जो चतुर्थी, पंचमी और छठ जो आते हैं, तब तीन दिन सारे के सारे जितने सील हैं उन सीलों को याद किया जाता है। जो सती माताएं हैं वो सती पट्ठान सिखाती हैं, साधना सिखाती हैं, सारी बातें जो धम्म की हैं वो सब सिखाती हैं। और सातवें और आठवें दिन दान होता है, मंगल गाथाएं होती हैं। जो सती माताएं आती हैं, सती माताएं बहुत प्रकार की हैं, बहुत सारे उनके नाम हैं। पूरे भारत में जहाँ भी जितने सती मंदिर या माताओं के मंदिर हैं वो सारे के सारे यही हैं। क्योंकि आज की जो सभ्यता है उसमें नारी का सम्मान नहीं है, पर पुरानी जो सभ्यता थी उसमें नारियों के सम्मान बहुत ज़्यादा थे। सती माताओं की जय जयकार बहुत हुआ करती थी। उस समय धम्म का अधिकतर काम घरों के अंदर सती माताएं किया, किया करती थीं। पर आजकल सती माताओं का कहीं कोई इतना जिक्र होता नहीं, क्योंकि लोग भूल गए, पर माता उनको याद रहती हैं। तो नौवें दिन और दसवें दिन, नौवें दिन कन्या बैठाई जाती थी, कन्या बैठाई जाती थी, उनको सिखाया जाता था। और दसवें दिन आता था दशहरा, यानी कि इन नौ दिनों के अंदर सारी महिलाएं, परिवार जितने भी हैं, उन्होंने अपनी सारी बुराइयों को हर लिया, उन सारी बुराइयों को जीत लिया। तो Vijaydashmi के रूप से इसको मनाया जाता है, धम्म Vijaydashmi, ashok धम्म Vijaydashmi, क्योंकि सम्राट ashok ने भी सारी बुराइयां छोड़ने के बाद, सारी बुराइयां जीतने के बाद, अपने आप को जीतने के बाद, अपने लोगों से प्यार करने के बाद, करुणा मैत्री भाईचारा करने के बाद और अपनी सारी क्रूरता जो उसके अंदर कमियां थी वो छोड़ने के बाद में इस पर विजय पाई। तो ashok धम्म Vijaydashmi भी बोलते हैं और डॉक्टर Ambedkar धम्म Vijaydashmi भी बोलते हैं, क्योंकि डॉक्टर Ambedkar ने 1956 के अंदर, फिलहाल ही की बात है, नागपुर के अंदर इन सारी बुराइयों को छोड़कर लोगों को अपने आप को जीतने के लिए फिर से वही <clears throat> दस पारमिताएं, फिर से वही पुराने नियम, फिर से वही वो सिस्टम दिया था। इसलिए इसको डॉक्टर Ambedkar विजय धम्म दशमी भी बोला जाता है। ये इसके बहुत सारे नाम हैं। इसलिए इस विजय धम्म दशमी पे जब आप ध्यान से देखेंगे तो आप ये पाएंगे कि रमण करने वाले जो लोग हैं, जिनको राम बोलते हैं, वो सारे ही लोग हैं, और जो महिला हैं उनको रामरी बोलते हैं। रामरी और राम, राम और रामरी दोनों ही ये नाउन हैं, नाउन माने संज्ञा है, और ये व्यक्ति की पहचान है, यानी कि व्यक्ति जो भी रमेगा उसको राम बोलेंगे और महिला जो रमेगी उसको रामरी बोलेंगे। तो युद्ध किससे है? युद्ध है यानी युद्ध, पाली में युद्ध बोलते हैं, युद्ध है रावण से, राव से। रावण बोलते हैं, राव का मतलब होता है पाली के अंदर बेचैनी, चिल्लाहट, जो बहुत ज़्यादा उतावलापन होता है, जो अंदर बहुत ज़्यादा आग लगी हुई होती है, जो बहुत ज़्यादा आदमी परेशान रहता है, महिला परेशान रहती है, उसको राव बोलते हैं, राव। और नाउन अगर उसको कर देंगे तो बोलेंगे रावण या रवण। ये पाली के शब्द हैं, राव या रावण या रवण। तो किस पे जीतना है? अपनी चिल्लाहट पे, अपनी जो बेचैनी है उसको जीतना है, अपने अंदर जो अशांति है उसको जीतना है। और कैसे जीतना है? रम कर जीतना है, साधना में रम कर जीतना है, रामरी होकर जीतना है। इसीलिए पुराने समय में बुद्ध के बाद जितने भी लोग आराम में बैठते थे, आराम किसको बोलते थे? जहां राम आते थे। राम मतलब रमने वाला व्यक्ति आता था या रामरी आती थी, जहां महिलाएं रमती थीं, उस जगह को राम आराम बोला करते थे। और ऐसे बहुत सारे आराम पुराने समय में मिलते हैं, जैसे जैतवना राम, घोषिता राम, पुब्बा राम, अशोका राम, ये सारे जितने भी राम थे, इसलिए बोला जाता है आराम कर लो। आराम का मतलब आज के समय तो सोना हो गया, आराम का मतलब तो आज के समय हो गया कि आप बैठ जाइए आराम से, तसल्ली से रेस्ट कर लीजिए। पर उस समय इसका मतलब रेस्ट नहीं होता था। उस समय इसका मतलब होता था आप आइए और साधना में बैठिए, रम जाइए, रमिए। तो आराम का मतलब आज भी पुराने समय के हिसाब से होता है कि शांत बैठ के और मन को शांत कीजिए, रम जाइए संत में, तब आराम होता है। किसी का मन शांत ना हो और शरीर शांत हो तो वो आराम नहीं कर सकता, पर किसी का शरीर बेशक अशांत हो, वो काम में लगा हो और उसका मन शांत हो तो वो आराम में रहता है, क्योंकि मन से शरीर चलता है, शरीर से मन नहीं चलता है। इसलिए आरामों के अंदर राम बैठा करते थे, रामरी बैठा करते थे और वहाँ राम रावण का युद्ध होता था। यानी कि जो रम रहा है उसका अपनी बेचैनी से, अपनी अशांति से, अपनी झल्लाहट से, अपने क्रोध से युद्ध होता था। इसलिए राम रावण युद्ध प्रसिद्ध होता चला गया। और ये गुणवाचक है, यानी कि ये गुण है, जो गुण है कि आप बेचैन हैं, अशांत हैं और आप अपने आप में झल्लाहट कर रहे हैं, अपने आप से क्रोधित हो रहे हैं, उसको शांत करना है, इसलिए इसको बोला जाता था। तो यहाँ जो बोला जाता है कि ये जो दशहरा है ये राम रावण का युद्ध है, ये बात उस मायने में बिल्कुल सही है जब आप पाली के हिसाब से रमते हैं, पाली के हिसाब से राम बनते हैं, रामरी बनते हैं, साधना में बैठते हैं, तप में बैठते हैं, नौ दिन तक साधना करते हैं, नौ दिन तक अपनी बुराइयों को निकालते हैं, अपनी बेचैनी निकालते हैं, vipassana करते हैं, साधना करते हैं, तप करते हैं और दसवें दिन आप उन पर विजय प्राप्त करते हैं, तो आपने रावण के ऊपर विजय प्राप्त कर ली, यानी कि जो आपकी बेचैनी, जो आपकी झल्लाहट थी, उसके ऊपर आपने विजय प्राप्त कर ली। इसलिए इसको विजय धम्म दशमी बोलते हैं कि दसवें दिन ये हो जाती है। जो लोग vipassana करते हैं, साधना करते हैं, वो हमेशा राम रहते हैं, रथ में रहते हैं, रजति करते हैं और अपनी बुराइयों को ख़त्म करते रहते हैं। वो हमेशा अपने राव को निकालते रहते हैं। राव मतलब अपनी बेचैनी और अपनी झल्लाहट को निकालते रहते हैं। यही ये दशहरा प्रसिद्ध है कृषि प्रधान से लेके और आज के समय तक। और राजनीतिक लोग इसका बहुत इस्तेमाल करते हैं क्योंकि उस दिन मूवमेंट हाई होती है, बड़े-बड़े जलसे अब होने लगे हैं, लोगों ने प्रतीकात्मक चिन्ह बना लिए हैं। कैसे प्रतीकात्मक चिन्ह बना लिए हैं? कुंभकर्ण का और मेघनाथ का और रावण का पुतला फूकना। रावण क्या है? रावण मन की बेचैनी, मन की शांति और झल्लाहट है जो पाली के हिसाब से पाली में मिलती है। मेघनाथ क्या है? मेघ माने बादल होते हैं और नाद माने होता है गर्जना, यानी मेघों की गर्जना। जो मेघ बरसते हैं गर्जन के साथ में, उनका अंत हो जाता है। तो इसलिए कहते हैं कि भाई मौसम बहुत अच्छा हो गया, अब मेघ नहीं आएंगे, अब मेघ की गर्जना नहीं आएगी, तो मेघनाद हो गया, मेघों की गर्जना का अंत हो गया, अब मौसम बहुत बढ़िया हो गया। और कुंभकर्ण क्या है? कुंभ माने होता है गड्ढा, गड्ढा और कर्ण माने बनना, यानी कि गड्ढे बनने का जो मौसम है, गड्ढे बनने का जो दिन है, वो खत्म हो गया। कुंभ नहीं बनेंगे अब, जगह जगह गड्ढे नहीं बनेंगे, उनमें पानी नहीं भरेंगे, क्योंकि बारिश चली गई है, बारिश खत्म हो गई है, इसलिए कुंभकर्ण सो गया। तो कुंभकर्ण छः महीने सोता है और छः महीने जागता है, मतलब छः महीने तक बारिश नहीं होती है और छः महीने बाद बारिश होती है, ऐसा मान सकते हैं। वैसे चार महीने झनाझन बारिश होती है, पर छः महीने का कहानी चलती है। तो छः महीने गड्ढे होते हैं और छः महीने गड्ढे नहीं होते हैं। तो लोग प्रतीकात्मक रूप से जो रावण है, यानी अपनी बेचैनी झल्लाहट, और जो मेघनाथ है, मेघों की गर्जना है, और जो कुंभकर्ण है, जो गड्ढे बनते हैं सड़कों के अंदर, जो जो पगडंडियाँ होती थी, पहले सारी पगडंडियाँ कच्ची होती थी तो गड्ढे ज़्यादा बनते थे, उन सब का ख़त्म कर देते हैं, उन सबको प्रतीकात्मक रूप से जला देते हैं कि अब बहुत बढ़िया उल्लास का समय आ गया। इस दिन सब लोग अपना अच्छा काम शुरू करते हैं। बीज बोने का तो उत्सव है ही, बीज बोने का काम तो होता ही है, पर आज के समय कोई नया काम, कोई नई चीज़, कोई नई इंडस्ट्री, कोई नई बात, कोई नया कपड़ा, कोई नया घर के अंदर पुताई लिपाई, जो भी कुछ है वो आरंभ हो जाती है, क्योंकि मौसम शुष्क हो गया है, मौसम सूख गया है, अब मौसम में आर्द्रता या नमी नहीं है, मौसम बढ़िया हो गया है, इसलिए इस मौसम में शरीर अच्छे रहते हैं, इसमें अकलंग बोधन नहीं होता। अकलंग माने होता है बीमारियां, जो बीमारियां होती थी इसको अकाल बोधन भी बोलते हैं। अकाल बोधन समाप्त हो गया है, तो दशहरे का एक नाम अकाल बोधन भी है। अकाल बोधन मतलब जो अकाल समय था उसका खत्म हो गया है, उसका बीधन हो गया है, वो खत्म हो गया है, तो अकाल बोधन भी इसको बोलते हैं। और जगह जगह अलग अलग नाम से बनता है। जैसे बंगाल उड़ीसा के अंदर ये दुर्गा पूजा, यानी कि जो दुर्गम काम किया है, दुर्ग पे चढ़ने का काम किया है, अपनी बुराइयां निकाली हैं, इतना दुर्गम काम किया है, और वो भी महिला ने किया है, सती महिला ने किया है, तो दुर्गम के नाम से लोग इसका उत्सव मनाते हैं।
जो गुजरात के अंदर है इसका गब्ब धारण करके बनता है, जिसको गरबा बोलते हैं। गब्ब धारण मतलब गर्भ का धारण करने का संस्कार। अब मौसम अच्छा आ गया है तो गर्भ धारण करने का मनुष्य के लिए अच्छा समय है, तो गब्बा बोलते हैं इसको। गर्भ धारण करने का फेस्टिवल गुजरात के अंदर ये मनाया जाता है। इधर कश्मीर के अंदर जो बोला जाता है, कश्मीर के अंदर एक माता है जिसको खीर भवानी माता बोलते हैं। खीर भवानी माता मतलब खीर माने होता है दूध, भवानी माने जो दूध का भव होता है, पैदा होती है उसकी माता। ये एक झील के बीच में है, यहाँ लोग इकट्ठे होते हैं, खीर भवानी माता के नाम से बनता है। कुल्लू के अंदर कुल्ल के नाम से बनता है। जो कुल्ल बोलते हैं उसको बोलते हैं जो राफ्टर होता है, जो बेड़ा वाला होता है, क्योंकि वहाँ नदियाँ है तो राफ्टर जो जितने भी नदी वाले लोग हैं वो सब इकट्ठे होते हैं और दस दिन तक वहाँ बनता है। सेम वही पैटर्न है, जहाँ भी नौ दिन का दस दिन का बनता है, सेम पैटर्न है। मगर छत्तीसगढ़ के अंदर जो बस्तर है, बस्तर के अंदर पिछहत्तर दिन का बनता है। और वैसे भी जो रेगुलरिटी के अंदर ये 75 डेज़ का हो जाता है, क्योंकि चतुर्मास चलता है। चतुर्मास के अंदर तो 120 दिन होते हैं, पर तीन महीने तक भिक्खु एक साथ रहते हैं तो 90 दिन होता है। और 15 दिन अगर पहले वाले छोड़ दिए जाएँ, पवर्णा से पहले जो दशहरे के आते हैं, तो वहाँ ये दशहरे के बाद तीन दिन और चलता है, यानी तेरहवीं पे जाके वहाँ समाप्त होता है, जो लगातार वहाँ लोग इकट्ठे होते हैं और मनाते हैं। ये पूरे भारत के अंदर चलता है, बहुत प्राचीन है, पर जैसा इसका नाम है दशहरा, वो बाद में पड़ा। कुछ लोग कहते हैं कि कुछ राजाओं की हार हुई इसलिए दस हार भी बोलते हैं इसको। कुछ लोगों ने प्रतीकात्मक रूप से रावण की एक मूर्ति बनाकर उसके दस सिर बनाए, और दस सिर बनाना इसलिए ठीक है क्योंकि पाली के अंदर दस बुराई दी हुई हैं, दस मार दी हुई हैं, जो मैंने आपको बताई। दस बुराइयां मनुष्य को मारती हैं, इसलिए उनको ख़त्म कर देते हैं उस दिन, उन बुराइयों को ख़त्म कर देते हैं, जला देते हैं। तो बारिश का जो प्रतीक है मेघनाद, उसको भी ख़त्म कर देते हैं। जो कुंभकर्ण गड्ढों का प्रतीक है उसको भी ख़त्म कर देते हैं, और जो दस बुराइयां उसको भी ख़त्म कर देते हैं, और नया जीवन आरंभ करते हैं नई रोशनी के साथ, नई ऊर्जा के साथ, और पूरा देश खुशहाल रहता है। इसलिए दशहरा बहुत बड़ा उत्सव है और हम सबको खूब मिलजुल कर दशहरे का पूरा मज़ा और पूरा आनंद लेना चाहिए। जो लोग नागपुर जा रहे हैं, क्योंकि नागपुर में कई लाख आदमी इकट्ठे होते हैं दशहरे वाले दिन, क्योंकि वहाँ डॉक्टर Ambedkar ashok धम्म Vijaydashmi मनाई जाती है, जो बड़ी शानदार होती है। वहाँ लाखों लोग आते हैं और हफ्तों तक वहाँ मेला मेला चलता है। आप सबको ashok धम्म Vijaydashmi, डॉक्टर Ambedkar धम्म Vijaydashmi की लख लख बधाई। पूरे भारत को बधाई, पूरी दुनिया को बधाई। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि।